ठीक है दोस्तों, आज है हमारा डे टू चैलेंज का और आज हम स्टार्टिंग तो अपडेट से ही करेंगे, लेकिन इसके अंदर रहेगी एक बहुत ही बढ़िया सी अनाउंसमेंट, तो वो वीडियो के मैं कहीं बीच में कर दूंगा। फिलहाल हम लोग अपने सबसे पहले अपडेट से स्टार्टिंग कर लेते हैं। तो अभी हाल ही में हमें दिखाई दिया दोस्तों Sunit Jadhav एक शो के अंदर, गोवा में शो हो रहा था और इसके अंदर हमें गेस्ट पोजिंग करते हुए दिखाई दिए। बेसिकली सुनीत ने इसके अंदर तीन ही पोजेज हिट करे, एक तो फ्रंट डबल बाइसेप, दूसरा बैक डबल बाइसेप और तीसरा मोस्ट मस्कुलर। तो ये एक प्रॉपर गेस्ट पोजिंग भी नहीं थी, अगर होती तो हमें इनकी लोअर बॉडी भी अच्छे से दिखती। तो ये इन्होंने जस्ट शो को एक जैसे प्रमोट करने के लिए इन्होंने कर दिया। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि कब Sunit Jadhav को आ, हम देख पाएंगे, उनके फैंस को कब देखने के लिए मिलेगा उनका एक ये सुपरस्टार एथलीट, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। देखो सुनीत ने पिछले साल कम्पीट किया था मुंबई वाले प्रो शो में और उसमें डिसेंट इन्होंने अपनी शेप दिखाई थी, लेकिन कोई बेस्ट शेप नहीं दिखाई थी, इस वजह से शो को जीत नहीं पाए थे। अभी सुनीत हमें ये इस वाले शो के अंदर दिखाई दिए और अगर सही में बताया जाए तो इनकी बॉडी में कोई बड़े बदलाव आपको एकदम से देखने के लिए नहीं मिलेंगे और कुछ भी ऐसा स्पॉट कर पाना अभी मुश्किल है। बात ये भी होती है ना कि आप क्या कर रहे हो उस टाइम पे, जैसे कि अगर ये रेस्ट मोड पे हैं तो डेफिनेटली इनकी फिजिक सेम ही दिखने वाली है। जब ये ऑफ सीज़न करेंगे तो इनकी फिजिक में एक चेंज दिखेगा, जब ये प्रेप करेंगे तो इनकी फिजिक में एक और चेंज दिखेगा। लेकिन फ़िलहाल सुनीत की फिजिक में ऐसा कोई मेजर चेंज देखने को नहीं मिल रहा है। तो देखना होगा कि क्या ये दिल्ली प्रो शो में कम्पीट करेंगे, क्योंकि काफ़ी बड़ा शो है, पॉसिबिलिटी उसकी भी बनती है, या फिर सीधा ये मुंबई वाले शो में ही कम्पीट करने वाले हैं पिछले साल की तरह। और हो सकता है इन दोनों में से कोई शो खेले ही ना, सीधा बाहर ही चले जाएं, हैनी रमबॉटन को बुला लें। तो अभी इन्होंने कुछ भी बताया नहीं अपने एंड से और अभी कोई इनका अपडेट नहीं है, बस ये है कि एक फिजिक अपडेट हमें देखने को मिल गया और इससे हम कोई भी अंदाज़ा अभी लगाएंगे नहीं, क्योंकि कुछ भी अंदाज़ा लगाने का मतलब है कि आप हवा में तीर चला रहे हो, तो वो चीज़ नहीं करनी है। जैसे सुनीत कोई भी अपडेट देंगे तो हम उस पर बात करेंगे और देखेंगे किस तरीके से अपने वीक पॉइंट्स को इम्प्रूव करते हैं और किस तरीके से एक प्रो शो जीत करके ओलंपिया में होते हैं क्वालिफाई। दोस्तों इसके बाद अगर अगले अपडेट की बात करी जाए तो वो आ जाता है आंड्रे फर्जूसन के ऊपर। अब आंड्रे ने मुझे कर रखा है ब्लॉक, ये मुझे याद ही नहीं था। एक तो ब्लॉक होना भी बहुत बड़ा अपराध है। तो आंड्रे का जो अपडेट है वो देखने के लिए एक अलग ही सेक्शन से, एक अलग ही रास्ते से होते हुए जाना पड़ता है इंस्टाग्राम के। तो इनकी बॉडी अभी दिखाई दी और इस तरीके से दिखाई दे रहे हैं। पाँच हफ्ते दूर है आंड्रे फर्जूसन अपने प्रो शो से और उसके अंदर हमें ये दिखाई देंगे, जिसका शो का नाम है मायामी प्रो। तो मायामी प्रो होगा अगले महीने, क्योंकि पाँच वीक्स बचे हैं तो जून में ही होगा ये वाला शो। उसमें हमें पता लगेगा आंड्रे ने क्या अपनी बॉडी में चेंजेस करे। फ़िलहाल हमेशा ये ना एक अंधेरे में खड़े रहते हैं, तो इनकी बॉडी में एक थिकनेस आपको अच्छी दिख जाएगी, राउंडनेस इनकी चेस्ट में, फुलनेस इनकी चेस्ट में बेहतर दिखेगी, शोल्डर्स इनके ठीक दिखेंगे। बैक डबल बाइसेप भी कर रहे हैं तो इतना ज़्यादा अंधेरा है नीचे कि कुछ डिटेलिंग समझ में नहीं आ रही और बहुत ही दूर से अपनी क्लिप बनाते हैं। तो कुछ मेजर चेंजेस सिर्फ तभी पता लगेंगे जब ये बिल्कुल अपने प्रेप के क्लोज होंगे ना, तब इनकी बॉडी कितनी चेंज होती है उससे हमें मालूम चलेगा। लेकिन आंड्रे का यही है कि जब तक कुछ बड़ा धमाका नहीं करेंगे तब तक लोग भी वापस से इनकी बात करना शुरू नहीं करने वाले और ऐसे ये लाइमलाइट से कहीं ना कहीं दूर होते चले जाएंगे अगर इतना डिले करेंगे हर एक शो को खेलने में। एक टाइम था आर्नोल्ड क्लासिक और आंड्रे फर्ग्यूसन का नाम एक साथ जुड़ा हुआ था और उसके बाद ओलंपिया तक बनती थी इनकी हाइप। आज वो सारी चीज़ें हो ही गई ख़त्म, कोई बात ही नहीं करता है क्योंकि ये खुद कम्पीट नहीं कर पा रहे हैं, कभी बीमार भी पड़ जाते हैं, जैसे पिछले साल कोविड से भी जूझ रहे थे तो उसके चलते भी ये कम्पीट नहीं कर पाए। और अब बॉडी उस लेवल पे नहीं है। मेंस फिजिक का जो एक पूरा ट्रेंड है, जो एक पूरी एस्थेटिक्स का जो एक फॉर्मेट है वो बदल चुका है, बॉडीज़ बिल्कुल चेंज हो चुकी है, बड़े बड़े मॉन्स्टर वहाँ पर भी आ गए हैं अब। तो देखना होगा कि आंड्रे कैसा मैचअप कर पाते हैं उन बॉडी बिल्डर्स के साथ में। <laughs> एक्चुअली में मेंस फिजिक एथलीट्स अब बॉडी बिल्डर्स हो रहे हैं, तो आंड्रे क्या करेंगे इस मायामी प्रो में, क्या चेंज लेकर आएंगे वो देखने वाली चीज़ होगी। लेकिन फ़िलहाल इनका ये बॉडी अपडेट बहुत ही दूर से नज़र आ रहा है, जिसमें कि एक थिकनेस और राउंडनेस आपको दिखने में दिख जाएगी। इसके बाद दोस्तों अगर अगले एथलीट पे अपन चले तो वो अपडेट आता है इसके अंदर इमरान खान का। और इमरान अभी चल रहे हैं एक ऐसे मोड में जो कि ना एक प्रॉपर इनका प्रेप मोड है, ना कोई ऑफ सीजन मोड है। एक्चुअली इमरान ने ना ऑफ सीजन मोड बिल्कुल अभी शुरू कराई है, तो अभी ऐसे दिखाई दे रहे हैं जैसे जैसे इनका ऑफ सीजन आगे प्रोग्रेस करेगा इनकी बॉडी में एक चेंज आएगा। फिलहाल जब मैंने इनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि अभी ये कम्पीट नहीं करेंगे, इनके अक्टूबर के अराउंड प्लान से कम्पीट करने के, जैसे कि ये खेल सकते हैं दुबई प्रो और जो शेरू क्लासिक इंडिया में होगा उसको खेल सकते हैं और एक आध कोई प्रो शो खेल सकते हैं। तो इनके प्लान्स अभी बाद के हैं, कई महीनों बाद के हैं बल्कि। तो अभी एक ऐसा नहीं है कि एक प्रेप में चल रहे हैं, लेकिन हाँ फिजिक इनकी स्टिल आप देखोगे कि काफ़ी ज़्यादा है लीन, काफ़ी ज़्यादा एक कंडीशन इनकी फिजिक अभी भी। और मेंस फिजिक वाले की ये कंडीशनिंग मेंटेन करते हैं पूरे साल भर, क्योंकि वो as compare to men's open body builders उस किस्म की बल्किंग नहीं करते हैं जिसमें कि थोड़ी सी डर्टी बल्किंग भी शामिल होती है। वैसे तो मेंस बॉडी बिल्डर्स भी काफ़ी क्लीन रहते हैं, पूरे साल काफ़ी लीन रहते हैं। तो फिलहाल इमरान के ये प्लान्स हैं। बाकी एक और बड़ी अनाउंसमेंट है इनकी ओर से, वो अभी बता दूं मैं आपको। आ, चलो वो वीडियो के एंड में अपन रखते हैं और तब मैं आपको बताऊंगा कि क्या बड़ी अनाउंसमेंट है इनकी ओर से, क्योंकि वो इनकी ओर से नहीं, वो मेरी ओर से होने वाली है। खैर आप लोगों ने गेस कर लिया होगा, तो वो वीडियो के एंड में रखेंगे हम। लेकिन हाँ, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि इमरान पिछले साल भी ओलंपिया के लिए क्वालिफाइड थे, लेकिन दिक्कत ये हुई थी कि यूएस नहीं जा पाए थे, वीज़ा इनका डिनाई हो गया था और उस वजह से ये कम्पीट ही नहीं कर पाए अपने सबसे पहले ओलंपिया में। ऑल उन्होंने हार नहीं मानी और लगातार ये प्रेप करते चले गए और उसके बाद भी बहुत अच्छी अपनी उन्होंने फिजिक दिखाई। लेकिन उम्मीद है इस बार भी इनको ओलंपिया में जाने का इनका एम रहेगा और ये फटाफट से हो जाएंगे क्वालिफाई एक अच्छा खासा ऑफ सीज़न लगाने के बाद। तो मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ एक बेहतर, एक ज़्यादा बड़े इमरान खान को और एक बिल्कुल सॉलिड दावेदार ओलंपिया तक जाने के लिए। आ, बाकी देखते हैं जब ये प्रो शो में कम्पीट करेंगे दुबई में या शेरू क्लासिक में तो किस तरीके से हमें दिखाई देंगे। इसके बाद अगर अगले एथलीट पे मैं चलता हूँ तो ये अपडेट यहाँ पर आता है दोस्तों ब्लेसिंग के ऊपर। अब ब्लेसिंग ने अपना एक बैक डबल बाइसेप शॉट दिखाया इस वीडियो में जो उन्होंने इंस्टाग्राम स्टोरी पर डाली और इसके अंदर ये आपको इस तरीके से दिखाई दे रहे हैं। तो ब्लेसिंग ने क्या करा कि अपनी लोअर बॉडी अभी भी छुपाई रखी हुई है, छुपाने की ज़रूरत नहीं है, लोअर बॉडी उतनी जल्दी कभी भी कंडीशनड नहीं होती है जितनी जल्दी अपर बॉडी आ जाती है। फिलहाल ये है thirteen weeks out Chicago pro से और इस तरीके से हमें दिखाई दे रहे हैं। प्रॉब्लम वही है कि हैमस्ट्रिंग्स और फ्रंट क्वाड्स में जो साइज़ की एक कमी रहती है वो क्या अब रहने वाली है या वो ठीक हो जाएगी। और बॉडी के अंदर भी एक राउंडनेस की भारी कमी रहती है, चाहे शोल्डर्स हो चाहे चेस्ट हो, तो उस चीज़ को कैसे ये ओवरकम करेंगे और किस तरीके से ये शिकागो प्रो को जीतेंगे, ये सबसे बड़ी बात है। लेकिन फिलहाल तो ये देखना है कि अपनी बैक को ये और कैसे इंप्रूव करेंगे और किस तरीके से एक पीक हिट करना सीखेंगे अपने अगले प्रो शो यानी शिकागो प्रो शो के अंदर। तो ब्लेसिंग के इंप्रूवमेंट्स अभी बहुत ज़्यादा एकदम ड्रास्टिक आपको तभी देखेंगे जब ये शो के करीब होंगे। अभी थर्टीन वीक्स आउट है, जैसे ये five weeks four weeks out होंगे तो इनकी बॉडी में एक आपको मेजर चेंज देखने को मिलेगा, तब इनकी बातें भी होनी शुरू हो जाएंगी। तो अभी थोड़ा सा ठंडा मामला चल रहा है इनका और इसलिए बातचीत भी कम हो रही है, तो ये अपडेट्स भी कम ही डाल रहे हैं। फिलहाल आपको लगता है कि ब्लेसिंग इस बार एक डिफरेंट फिजिक अपनी दिखा पाएंगे पिछले साल के ओलंपिया से, और ओलंपिया में क्या टॉप टेन में आ पाएंगे, क्योंकि पिछले साल तो हाल बेहाल थे, सोलहवें नंबर पे आए थे। इसके बाद दोस्तों अगर अगले एथलीट पे चला जाए तो ये अपडेट यहाँ पर निकल करके आता है जेरेमी पोटविन के ऊपर। अब जेरेमी पोटविन की दोस्तों हालत कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो रखी है पिछले करीबन पंद्रह बीस दिनों से। तो जेरेमी के साथ ऐसा चल रहा है कि ये ले रहे थे ट्रेन, डेफिनेटली एथलीट्स ट्रेनबोलोन का कंजम्पशन करते हैं और उसकी वजह से क्या चीज़ होती है कि आप ना स्लीपलेस हो जाते हो, बिल्कुल रेस्टलेस हो जाते हो। ट्रेन आपको सोने नहीं देता है और पसीने भी बहुत ज़्यादा आते हैं। तो बेसिकली इनके साथ क्या था कि इनके साथ हो रही थी स्लीप डेप्रीवेशन की प्रॉब्लम, यानी कि नींद नहीं आ रही थी इनको और उस वजह से बिल्कुल ट्रेन नहीं कर पा रहे थे, कुछ खा नहीं पा रहे थे। डेफिनेटली आपकी हर एक चीज़ ख़राब हो जाती है अगर आप सोओगे नहीं, because सोना बॉडी बिल्डिंग का एक सबसे बड़ा हिस्सा शायद है। अ, वैसे तो खाना एक बहुत बड़ा हिस्सा होता है, लेकिन सोना बहुत ही बड़ा हिस्सा होता है और नॉर्मल ह्यूमन बॉडी के फंक्शन के लिए तो सोना वैसे ही सबसे बड़ा हिस्सा होता है। फिलहाल इनकी ये हालत हो गई है कि ये बोल रहे हैं कि मैं तीन घंटे अब सोने लगा हूँ और मैं बहुत ही अच्छा फील कर रहा हूँ। तो इतनी बदतर इनकी हालत थी कि तीन घंटे की स्लीप से भी बंदा खुश है अभी। इसका मतलब ये बिल्कुल ही नहीं सो रहे थे और बिल्कुल इनका जो दिमागी हालत थी वो भी इससे काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रही होगी, because आप प्रेप नहीं कर रहे हो, आप डाइट सही से नहीं कर पा रहे हो, आपके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है, आप थके जा रहे हो, पूरे दिन आप टायर्डनेस की फीलिंग में रहते हो, क्या करोगे? तो अभी ये इस चीज़ से बाहर आते जा रहे हैं और इनका ये बोलना है जेरेमी का कि अब से ये ट्रेन यूज़ नहीं करेंगे और इसके सही में बहुत ज़्यादा हॉरिबल इफ़ेक्ट्स रहे हैं इनकी बॉडी पे। इससे पहले इन्होंने ज़िंदगी भर यूज़ किया है, ज़िंदगी भर से मेरा मतलब है जब तक ये कॉम्पिटिशन्स खेल रहे थे, पर इतनी बुरी हालत इनकी नहीं हुई थी। अभी कुछ अलग ही तरीके से इनकी बॉडी रिएक्ट करना शुरू कर चुकी है और साइड इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं हद से ज़्यादा। तो अब इनका ये कहना है कि जल्दी से ये आ, कुछ और चीज़ें करेंगे और फटाफट से जहाँ तक हमें खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल उस डार्क फेज से तो ये बाहर निकल आए और इनका ये बोलना था चौदह तारीख से, पिछले अप्रैल की चौदह तारीख से अभी तक ये काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर चुके हैं अपनी लाइफ में। तो उम्मीद करते हैं जल्दी से जल्दी हील हो। वैसे हील होना इन्होंने स्टार्ट कर दिया है। बाकी फ़िलहाल जो आपको इनकी फ़िज़िक दिख रही होगी इस अपडेट के अंदर, जिसमें कि ये मोबाइल पकड़ करके अपनी वीडियो बना रहे हैं, तो इनकी फ़िज़िक आपको काफ़ी डाउन दिख रही होगी। और वो जो एक हार्डनेस आती है ना, जिसके लिए जेरेमी जाने जाते हैं, इनकी चेस्ट में फाइबर्स का आना, इनके शोल्डर्स में एक हार्डनेस का आना, वो कम्प्लीटली अभी मिसिंग है। तो ऐसा ही होता है जब आप सोते नहीं हो, आपकी बॉडी भी स्मॉल होती चली जाती है।
और न्यूट्रिशन आपको लगता नहीं है, एक्सरसाइज आप कर नहीं पाते हो और ओवरऑल एनर्जी लेवल्स बिल्कुल ही ख़राब, बिल्कुल ही लो हो जाते हैं। तो अभी जल्दी से जल्दी ये हील कर रहे हैं, देखते हैं अभी ये क्या करते हैं, आने वाले इनके प्लान्स क्या होंगे, जैसे ही पता लगेंगे हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके बाद दोस्तों अब सारे अपडेट्स यही थे आज के, क्योंकि एक अपडेट मैं देना चाहता था लेकिन पता नहीं, मालूम नहीं कि वो सही में एक अपडेट है या नहीं, क्योंकि यहाँ पर मैं बात करना चाहता था लैरी व्हील्स की। अब लैरी क्या है ना, रोज़ रोज़ अपनी बॉडी तो दिखा देते हैं, लेकिन इन्होंने एक प्रॉमिस किया था सब अपने फैंस से, और वो ये था कि किसी ना किसी क्लासिक शो में खेलेंगे, लेकिन वो अपडेट कोई भी नहीं दे रहे हैं। ये कितना दूर है, कितने वीक्स आउट हैं, लेकिन अपनी फिजिक ही हमेशा दिखा देते हैं। तो फिजिक अपडेट बहुत पड़े हैं, और अभी हमने देखा हाल ही में जिसमें कि ये क्रिस बमस्टेड टाइप एक पोज कर रहे हैं अपना क्लासिक का, काफ़ी अच्छे से इस पोज को हिट कर रहे हैं लैरी व्हील्स, और बहुत ही ज़्यादा इनके फ्लेयरिंग आउट आपको लैट्स दिख जाएंगे। वैक्यूम तो बहुत ही बढ़िया अभी ये करना सीख चुके हैं, लेकिन प्रॉब्लम आपको कहाँ दिखेगी, इनके लोअर बॉडी में, खासतौर से इनके लेग्स का वो आउटर स्वीप जो इतना कम है कि उस वजह से लेग्स बहुत छोटे लग रहे हैं और अपर बॉडी हद से ज़्यादा डोमिनेट कर रही है। तो लैरी व्हील्स अभी इस तरीके से दिख रहे हैं, अभी तक ये कोई प्रो नहीं है, लेकिन लैरी की ज़्यादा करके एक ज़रूरत ये रहती है कि उनको ना एक्सपोजर मिले। अभी अगर खेलने जाएंगे कोई बॉडी बिल्डिंग शो तो उससे उनको एक उनका नाम हो जाए और एक डिफरेंट चीज़ वो हमेशा करते रहते हैं, उसके कुछ टाइम बाद फिर मूव ऑन कर जाते हैं, फिर एक नई चीज़ पकड़ लेते हैं। तो ये इनका स्टाइल है, इसी तरीके से इन्होंने अपनी फ़ैन फॉलोइंग बनाई है और हर बार एक अलग अलग फील्ड में कुछ नया नया करते रहने का इनका शौक रहता है। तो अब बॉडी बिल्डिंग शो एग्जैक्टली कब खेलेंगे, जैसे ही अनाउंस करेंगे तो हम बता देंगे, लेकिन इन सारे पोजेस को जैसे हिट कर रहे हैं इससे पहले नहीं करा करते थे, तो उम्मीद तो है कि हाँ प्रेप में चल रहे हैं और हमें कोई ना कोई प्रो शो में, मतलब सॉरी <laughs> कोई ना कोई एमेच्योर शो में तो खेलते हुए दिखेंगे ज़रूर। बाकी कितने वीक्स आउट है वो ये अनाउंस करेंगे तभी हमें पता लगेगा। फिलहाल दोस्तों यही थे सारे के सारे अपडेट्स। अब मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ में। और हाँ, जो एक बड़ी अनाउंसमेंट थी वो भी मैं ज़रा कर दूँ, तो बड़ी अनाउंसमेंट ये है कि इस महीने आ सकता है इमरान खान का एक इंटरव्यू। अभी तक इमरान खान का मैंने कोई इंटरव्यू नहीं लिया इस चैनल पे, और काफ़ी महीनों से मैंने कोई इंटरव्यू नहीं लिया है चैनल पे, तो इमरान खान के साथ इस महीने एक इंटरव्यू आ सकता है। बाकी अभी मैंने इंटरव्यू कोई शूट नहीं करा है, तो अभी सिर्फ आपको बता दे रहा हूँ। जैसे ही मुझे अपनी ओर से कंप्लीट एक सेटिस्फेक्शन हो जाएगा ना कि कब किस दिन शूट करना है, तभी मैं आपको उसी दिन अनाउंस भी कर दूंगा, बिल्कुल डिले नहीं लगाऊंगा। और इस महीने तो डिले लगाने का कोई मतलब नहीं है, सारी चीज़ें बिल्कुल एक एक दिन के डेली ही आ रही है, एक एक दिन के गैप पे भी नहीं। तो जैसे ही अनाउंस होगा आपको पता लग जाएगा, शूट होगा, आपको अपडेट मिल जाएगा इंस्टाग्राम पे उसी दिन कब रिलीज़ हो रही है वीडियो, उसका अपडेट आपको मिल जाएगा इंस्टाग्राम पे, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो बस दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही था। अब मिलते हैं कल एक नई वीडियो में आठ बज के पचास मिनट पे रात में। बस तब तक के लिए स्टे ट्यून, गुड बाय, शुक्रिया।